तो फॉर्म्स को लेकर आपका ये आखिरी वीडियो होने जा रहा है। इसमें दो फॉर्म को आपका क्लियर करेंगे। एक आपका फैमिली मेडिकल हिस्ट्री होगा, यानी कि लास्ट में जो आपको दिख रहा है फैमिली मेडिकल हिस्ट्री, और एक आपका अंडरटेकिंग कोविड नाइन्टीन का। ये दो फॉर्म को इस वीडियो में कवर करेंगे। ऊपर से आपका कॉन्सेंट फॉर्म ऑलरेडी जिनका अठारह से एज कम है बता चुके हैं, और एक आपका सोशल मीडिया का, उस पर भी हम बात कर चुके हैं। तो दो आपका कवर हो गया है। इस वीडियो में दो फॉर्म को कवर करेंगे, कोविड नाइन्टीन का और फैमिली का मेडिकल हिस्ट्री का, ठीक है। और इस फॉर्म का भी आपको दो फोटो कॉपी करा लेना है। एक आप ब्लैंक लेकर जाएंगे और एक घर से भर कर ले जाइएगा, क्योंकि सामने भी वहाँ पर वो सारे फॉर्म्स को फिलअप करवाते हैं, ठीक है। तो सामने भी आपसे वो करवाएंगे, जितना भी फॉर्म्स है यहाँ पर सबका वहाँ पर सामने आपसे भरवाया जाएगा, ठीक है। तो इंस्ट्रक्शन वगैरह तो आपको पता ही है। चलो अब चलते हैं फॉर्म्स की तरफ और आपको एक एक करके समझाते हैं बढ़िया तरीका से। और जितने भी कैंडिडेट्स चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को आप लोग कर लेना सब्सक्राइब, क्योंकि अभी मेडिकल का डिटेल्स में वीडियो आना बाकी है और उसके अलावा अभी काफ़ी इंपॉर्टेंट और भी वीडियोज़ है जो कि आने वाली है, ठीक है। उसे भी आप लोग देख कर ही जाइएगा ज्वाइनिंग से पहले। और नीचे टेलीग्राम का लिंक होगा मिशन अग्निवीर ग्रुप का, तो ग्रुप को आप लोग ज़रूर ज्वाइन कर ले, क्योंकि वहाँ पर आपका जो भी डाउट होगा वो क्लियर किया जाएगा। और डाउट सेशन भी आपका टेलीग्राम पर नौ बजे रात को लगता है, तो डाउट भी आप डायरेक्ट पूछ सकते हो। और आपका दोस्त वगैरह भी मिल जाएंगे बेलगांव और ताम्बरम जाने के लिए। चलिए अब फॉर्म की तरफ चलते हैं। तो ये जो आपका फॉर्म है कोविड नाइन्टीन का, देख लो यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर पहले तो आप लोग रोल नंबर को अपना पहला वाला ब्लैंक जो ब्लैंक है उसमें डालोगे रोल नंबर, और दूसरा वाला में अपना पूरा नाम को फिलअप करोगे। उसके बाद यहाँ पर ट्रेड स्ट्रीम जो आपका ये ब्लैंक छोड़ देना, ठीक है। ये अभी आपको ब्लैंक छोड़ देना, तीसरा वाला को ना फिल करिएगा, ठीक। ये ट्रेड और स्ट्रीम को अभी आपको ब्लैंक ही रहने देना, इसमें अभी आपको कुछ नहीं भरना है, आप वहीं पर उनसे पूछ कर भर लीजिएगा। तीसरा वाला ऑप्शन आपका ब्लैंक ही रहेगा। डीओबी आप अपना डाल दीजिएगा चौथा वाला में। उसके बाद यहाँ पर अपना मेल और फीमेल रखिएगा, एज डाल दीजिएगा, मेल फीमेल एज कितना है आपका, ईयर्स में आप अपना एज को लिख दीजिएगा। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर आ जाएगा। एक दूसरा और मोबाइल नंबर है तो आप डाल सकते हो, ऑप्शनल है, नहीं है तो कोई बात नहीं, अपना एक ही डाल कर काम चला सकते हो। उसके बाद नेम ऑफ डिस्ट्रिक्ट स्टेट, तो देखो यहाँ पर अगर आपने कहीं पर ट्रैवल किया होगा तो आपको लिखना है। अगर आपने किसी भी ज़िला या कहीं और स्टेट में ट्रैवल किए हैं तो आप यहाँ पर नाम अपना डाल दीजिएगा, जहाँ पर आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट पर मतलब किसी भी डिस्ट्रिक्ट में गए हैं या कोई ऐसा स्टेट जहाँ पर आपने ट्रैवल किया है तो आप लिख सकते हो। और मोड ऑफ ट्रैवल क्या था, किससे ट्रैवल किए थे, बाई एयर गए थे यानी कि हवाई जहाज़ से गए थे, ट्रेन से गए थे या रोड से गए थे, जहाँ से भी गए थे, यहाँ पर कोई एक अपना लिख देना है अगर गए होंगे तो, ठीक। और उसके बाद कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन का यहाँ पर पूछा गया है कि फ़र्स्ट डोज आपने कब लगाया था, कौन सा ब्रांड का डोज था। जैसे कि कोवैक्सीन हम लोगों ने काफ़ी लगाया है, मैक्सिमम लोग भारत में कोवैक्सीन ही लगाए हैं। तो बाकी जो भी अपना वैक्सीन, जो भी वैक्सीन लगवाए हैं उसका ब्रांड का भी नाम लिखना है, ठीक। तो यहाँ पर आपका जो वैक्सीन लगवाए हैं उसका नाम लिख देना, फर्स्ट डोज कोवैक्सीन का था, डेट ऑफ वैक्सीनेशन कब था आपका, डेट यहाँ पर डाल देना, ठीक। और प्लेस कौन सा जगह पर आपने वैक्सीनेशन लिया था तो अपने जगह का नाम यहाँ पर फिलअप कर देना है, ठीक है। और सेकेंड डोज अगर आपने लगवाया है तो सेकेंड डोज में कौन सी वैक्सीन लगी थी उस पर उसका नाम ऊपर डालोगे। फिर डेट क्या था वैक्सीनेशन का, उसके बाद प्लेस क्या था, ठीक। तो जो फर्स्ट डोज लगाया वो फर्स्ट डोज तक ही रखेगा, जिसने सेकेंड डोज भी लगा लिया है वो सेकेंड डोज पर भी रख सकता है, ठीक है। किसी ने प्रिकॉशनरी डोज भी लिया है तो वो अपना यहाँ पर लिख सकता है। वैसे ही आपका मैंडेटरी नहीं है, जिसने लगाया होगा वही रखेगा। दो डोज के बाद भी अगर आपने प्रिकॉशनरी डोज लगाया है तो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हो कौन सा वैक्सीन था, कब लगाया हो, किस डेट को, कहाँ, कैसा है, सब अपना भर देना वहाँ पे, ठीक। उसके बाद कोई आपका सिम्टम्स है, फीवर वगैरह है अभी आपको, मतलब कि ये देखो ये जो फॉर्म है ना उस टाइम डालिएगा जब, मतलब ये सब भरिएगा कब, जब आपको जाना होगा तब, ठीक। अभी इससे नहीं भरना, अभी आपको बस हम समझा देते हैं, ठीक। वैसे आपको यहाँ पर आ, कोई ऐसा मतलब कि होगा ही नहीं, ठीक है। फीवर, कोल्ड, कफ, थ्रोट, इस पर आपको टिक लगाना ही नहीं है, ठीक है। Detail of contacts if any, ये वाला इसको आप लोग छेड़छाड़ ना करिएगा, ब्लैंक ही रहेगा, ठीक है। इससे आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए, इसे आप लोग ब्लैंक रहने दीजिएगा, कोई भी छेड़छाड़ नहीं करना है। बस आप अपना वैक्सीनेशन डोज को भरिएगा, बाकी ये fever, cold, cough, throat pain, इसको आपको छेड़छाड़ करना ही नहीं है, इसे छोड़ दीजिएगा, ठीक। कुछ ऐसा ना हो कि टिक, कुछ लिख देना, टिक मार देना, यहाँ पर फीवर है, कोल्ड है, ऐसा कुछ ना करना है। होगा भी तो भी ना मारना है, ठीक है। अगर आपको कोल्ड है या फीवर है या कुछ भी है, इस पर आपको टिक नहीं लगाना है और यहाँ पर ना ही कोई आपको कुछ डिटेल्स वगैरह लिखना है, ठीक है। जो आपका डोज के हमने बताया वैक्सीनेशन का, वो है तो करो, नहीं तो उसको भी ब्लैंक ही छोड़ दो। अगर आपने वैक्सीनेशन नहीं करवाया है तो उसको भी आपको ब्लैंक छोड़ देना ये वाला, ठीक। अगने अगर कराए नहीं तो फिर इसको भरने का कोई मतलब है नहीं आपका, ठीक। उसके बाद आपका फैमिली मेम्बर का पूछा है कि यहाँ पर आपका कुछ इलनेस वगैरह है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पूरा डिटेल्स में लिखना, तो इसको भी आपको बता देते हैं, ये जो है इसको भी आपको छोड़ देना है, ठीक।
यहाँ पर कुछ भी फिल नहीं करना है, दूसरा वाला में भी कुछ नहीं फिल करना है। बात समझ रहे हो मेरा? इसको भी आपको ऐसे ही ब्लैंक ही रहने देना है। उसके बाद थ्री में अगर हम चलें तो यहाँ पर आपको प्लेस, डेट, टाइम, ठीक, जाने से पहले आप अपना जगह का नाम, डेट डाल देना, समय डाल देना, सिग्नेचर कर देना यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद नीचे आपका जिनका, जिस कैंडिडेट का एज अठारह से कम होगा उसके पेरेंट्स यहाँ पर साइन कर देंगे, ठीक। जिनका अठारह से कम होगा उसके पेरेंट्स यहाँ पर साइन करेंगे और जिन जो अठारह प्लस है अपना यहाँ पर अपना साइन कर लेंगे, ठीक है। बस बात इतना सा ही है। और उसके बाद नीचे आपका काउंटर सिग्नेचर के लिए यहाँ पर बोला है एमओ और एसएमओ के, जो कि आपका मेडिकल ऑफिसर है और सीनियर मेडिकल ऑफिसर है, ये उनका काम है, तो ये आप छोड़ दीजिएगा। नीचे वाला आपको ब्लैंक ही रखना है, नीचे वाला कुछ छेड़छाड़ ना करिएगा। वो मेडिकल ऑफिसर और सीनियर मेडिकल ऑफिसर के लिए आपका ये टोटल है, ठीक है। ये आपको नहीं करना है। आ, जिनका अठारह से कम होगा पेरेंट्स का साइन करा लेगा यहाँ पे, और बाकी जो अठारह प्लस होंगे यहाँ पर साइन कर लेंगे। और ये वाला जो डिटेल्स है इसमें आपको कुछ भी फिल करने की नीड नहीं है, ये ब्लैंक रहेगा। और ऊपर वाला इसमें भी आपको कुछ फिल करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। और अगर आपने कोविड का डोज लिया होगा तो भरिएगा, अदरवाइज़ नहीं लिया होगा तो इसे भी फिल ना करिएगा। आपको क्लियर सब कुछ समझ में आ गया होगा ये सेल्फ डिक्लेरेशन जो आपका कोविड का जो फॉर्म है। अब चलते हैं Family Details की तरफ, उस फॉर्म में क्या है उसको भी आपको बता देते हैं फटाफट। तो ये आपका देखो Family Details का मेडिकल हिस्ट्री का ये पूरा, ठीक। आपका जो फादर है उनका नाम यहाँ पर लिखना है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है फादर का यहाँ पर फिल करना है, ऑक्यूपेशन क्या है, फार्मर है तो फार्मर, टीचर है तो टीचर लिखना, एज कितना है उनका इसमें डाल देना। और इसमें आपको एनी मेजर इलनेस, इसमें सब में आपको नो ही लगाना है, ठीक है, इसमें नो कर देना, ठीक। उसके बाद आपका मदर, मदर का नाम यहाँ पर फिल करोगे और एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी मदर का कितनी है यहाँ पर डालोगे, ऑक्यूपेशन में यहाँ पर मदर क्या करती है वो डालोगे, एज उनका कितना है ये डालोगे, और यहाँ पर भी नो पर टिक लगा दोगे, ठीक है। यहाँ पर भी जो भी ऑप्शन आएगा यहाँ पर नो पर टिक मारोगे, नो वाला ऑप्शन पर, यस पर ना मारना, यस पर मारना ही नहीं है आपको, सीधे नो, और मदर वाले पर भी आपको नो कर देना है, ठीक। उसके बाद ब्रदर का डिटेल्स फिल करना है, यहाँ पे सेम वही चीज़ आपका क्या है, वो पढ़ाई करता है कि क्या करता है, एजुकेशन डिटेल, नाम आपका, ऑक्यूपेशन, एज, और यहाँ पर नो कर देना, ठीक। उसके बाद सिस्टर का, अगर सिस्टर है तो सिस्टर का डिटेल्स फिल करोगे, जिनका सिस्टर नहीं है वो फिल नहीं करेगा, जिनका भाई नहीं वो नहीं करेगा, सिंपल सा बात है, आप समझ जाना। अगर आपका भाई होगा तो फिल करना, अगर आपकी बहन होगी तो फिल करना, नहीं होंगे तो ना करना, ठीक है। जितने भाई बहन हैं आपके, ठीक है, डाल देना यहाँ पे, नहीं, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। और सब पर आपको नो ही करना है, ये जो ऑप्शन आपको दे रहे हैं सब पे नो मार देना है, बाकी आपको कुछ करने की ज़रूरत इसमें नहीं है। ऊपर आपको अपना रोल नंबर डाल देना है, यहाँ पे मेल होगा तो मेल पर टिक मार देना, जो लड़की होगी फीमेल पर टिक मारेगी। कैंडिडेट्स अपना पूरा नाम लिखेंगे यहाँ पे, ठीक, और बाकी हो गया आपका, ठीक है। तो ये आपका पूरा का पूरा यही था, इसमें कुछ है नहीं आपको। इसका भी आप एक फ़ोटो कॉपी निकलवा लेना, दो, एक ब्लैंक एक भर के लेकर चले जाना, बस हो गया। यही था आपका चार फॉर्म था, चारों को मैंने कवर कर दिया है। अब आपका एक पीडीएफ आया हुआ है, ठीक है, उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाकर आपको समझा दूंगा। जो पीडीएफ आप लोगों ने डाउनलोड किया होगा, जिस पर मतलब पूरा मतलब काफ़ी बहुत बड़ा पीडीएफ है, तो उसको हम मेन मेन जो की पॉइंट होगा ना उसको कवर करके आपको बता देंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, ठीक है।